मिस्टों, 14 साल बाद, ये अपनी जंता, घर में की और करवट बदली है, करवट, अभी खड़ी हुई नहीं, खड़ी तो उती दिन होगी चीज सक्कूबर को, उस नए दिहाज के निर्मान करने में पंभाई पे, जयाद से जयादा धर्म के भी आए, इस नया दिहाज रखे, मरियानपुर्शोतंत्री राम के, मन्निर कान्ना ओ निर्मान, I appeal to you, Ram Jyoti will give you all the inspiration needed for the betterment of the life, all what is needed for betterment of life is only Ram, if there is no Ram, there is no survival. For that purpose. Yes. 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 प्रिट्टीश परणम् व्याबग मायदोडे वलर्नुवन्न हिंदु मुस्लीम आयकियम् ब्रिट्टीश सामराजीतिंदे निलनलिपिन दने भीष्णी आय। प्रिट्टीश परणम् व्याबग मायदोडे निलनलिपिन दने भीष्णी आय। प्रिट्टीश परणम् व्याबग मायदोडे निलनलिपिन दने भीष्णी आय। जनसंगत्तिल चेरन पार्लमेंट अंगमाई प्रिट्टीश परणम् व्याबग मायदोडे निलनलिपिन दने भीष्णी आय। प्रिट्टूम् व्याबग मायदोडे निलनलिपिन दने भीष्णी आय। प्रिट्टूम् व्याबग मायदोडे निलनलिपिन दने भीष्णी आय। 23 दिसंबर की रात मैंने देखा कि बाबरी मस्जित में यकायक चांदी से ठुटी। और उस तेज रोश्णी में मैंने देखा कि एक चार-पांस साल का बेहत खूबसरत लड़का खा है। जब बेहोशी तूटी तो मैंने देखा कि सदर दर्वाजे का ताला टूटकर जमीन पर पड़ा था। सियासन पर बूत रखा हुआ था। और लोग आर्थी उतार है। 22 दिसंबर 1998 की रात्री में भगवान श्री राम लला आयोध्या में अपनी जन्म भूमी पर प्रगट हुए। भई प्रगट क्रिपाला दीन दयाला कोशल्या हित्त कारी। आर्यो कंडा आव विभ्रांदी के पलव्याख्यानंगल मुंडाई। आयोध्यल पल्लिक्यकत राम विग्रहंगल कुंडु वेच्च पुरोहिदरिल और आल्याल इंदम जीवी चिरिपुंड़। महन्त राम सुभग दास्जी महराज सास्त्री अखिल भारतिय रामानन समप्रदाय के प्रधान मंत्री। ये प्राइबेट महन्त भी हैं और उस ट्रस्ट के सरवाधिकारी हैं। आपने श्री रामजन भूमी के अंदर श्री रामजन जी का प्राकट उस्व किया था। वहाँ कौन सा डेट है, कौन सा तारिक है, कौन सा सन है आप बताने का चत करें। आपने श्री रामजन जी का प्राकट उस्व किया था। और वहाँ बाबरी मस्जिद ले भगवान का अबजार हुआ था। आपके बारे। आपके उपर भी कोई आर्गिनाइजर था। उस निक्ति में प्रधान नईर सहाब थे। केके नईर जो यहां के डीयम थे के रहुआ है। और उनीस सो उन्चास से लगातार प्रितमा रखी गई है। तब से नहीं हटाई गई अभी तक। आपके ने रखी थी। महांतरामसवक्दास जी, सास्त्री जी जो आप सामने में हैं आपने ही रखी थी। अज हमारे और भी सहज हुई थे। केवल में नहीं था। मुर्ति रखने का काम आपको कैसे, उसके बारे में आपने कैसे सौछा। तो स्वफने रूप हुआ और स्वफने को साकार किया है council है। मूर्ति रख के। स्वफने केवल इनी को नहीं आया अभरामदास के मन में भी आया, और महां धिक्विजे नात के मन में भी आया, महां थराम सुभगदाजी के मन में भी आया, प्रधान पुजारी उस समय मूर्ती रखने वाले यही आप हैं महां थराम सुभगदाजी सास्त्री, जो इस समय अजोध्या के सबसब्बाय उपरत हुए तो आम जनता तो यह नहीं से वारंट जारी किया था वो वारंट का नकल मैं इस समय आपको मौजोध में दिखा सकता हूँ आपको तो जेल से कैसे निकलाई जेल से कर वो जमानत पर रिहा हुए मुकदमे चले और मुकदमे से आप फिर बड़ी हो गए नईर सहाब ने निरने दिया कि जब तक इस केस का फैसला नहो तब तक इस सब बड़ी कर दिये जाए मेरा जो प्रारण भी काम था थी भगवान राम उसमें अस्थापित हूँ इस सिध्धान्त लेकर जितना काम करना था मैं किया अभी बोलने पर मुझे गवर्मेंट बंद भी कर सकती है इसलिए मैं बोलता हूँ नहीं पड़े पड़े ले वृधराय इमामम अधिखतन मगनम आसंभवम और कुनो सन बंचास की रात में जब मेरे फादर हाजी अब्दिलगफार साभ इशा की नमाद पढ़ने के लिए गई थे तो उस वक्त नमाद पढ़ा के घर जब वापस आए तो सुबा जुमे के दिन फजर की नमाद पढ़ाने इनको जाना था फिर तो उतनी में मौज़न रात में आया जो वहां मज़िद में रहता था सफाई करने वाला ज़रू देने वाला उसने बतलाया कि हमारे हाँ मज़िद के अंदर तो मुर्ती रख दिया है बेरागियों ने तो इन्हों ने का एक अच्छा ठीक है हम चल रहें वहां ऐसा कैसे हो स में का इंतजार आज तक कर रहे हैं आपकी ओमर आपकी ओमर कितनी है 14 से बड़ा से बड़ा हुआ हमारा कालबार सारा लकडी का सप्लाई करने का जो है मंदिरों से ही है है तानलो मंदिर में लकडी बेचते हैं हमारे यहां के डिप्टी कमिशनर साहब इनका नाम है नयाद इन्हों ने उसमें बुत रखा दिया रात को और जब सुबा की नमाज पढ़ने गए लोग तुह नहीं जाने दिया गोर्मेंट के जानते भी किसी को जो वहां सुभा नमाज पढ़ने वाला अलग और नमाज पढ़ने वाला एक खास आदमी होता जिसको पेसिमाम कहा जाता है आपको भी गए हैं नमाज पूर्मेंट को आज तक आप लोग अभी यही नहीं समझ सके अब क्या समझने आए हैं तो यह मामिला बहुत तूर पगड़ गया ना आप तो साहब अब जेर गवर है वहां अदालत में दुनिया अब खलफशार हो गया खुदा मालूम कितने लोग नजर आतश हो गए कितने लोग मौत के घाट पहुंच गए और इसके बाद जनाब आज आते हैं उसके उसके लिए जाट के लिए हम लोग उसी के सहारे हैं कि क्या फैसिला ह अब तो हमरी बात जौन पहुंचे कर आप पहुंच गई अब हमरी बात क्यों पहुंचावे वाला नहीं है और ना हमरी बात में कुनों ताकत है आज यतनी नफरत पैदा कर दी गई है कि जनाब हमारी सूरस से लोग बेजार हैं आयरती तोलायरती जनब ती आरिल सरकार हिंदू मदमावलिग वाधिकलेयं मुस्लीम समुधाय तेयं उरिपोले प्रिणी पिकैन्सर मेच्चु उरिवचत अवर मुस्लीम वरिंदगलके विवाहमोचिन नष्टपरिहायरं नलगेंड दिल्द नमिल पासाकी मरवचत अवर बाबरी मस्जित हिंदुकलके प्रार्थनिक्याई तुरन गुड़ुतू अदे समयं मुस्लीमकलके प्रवेश्रम निष्टिकी इमचीदू प्रदिशेत सुजगमाई मुस्लीमकल बाबरी मस्जित अच्छिन कम्मेट्टी रुपी करिचु पच्छे अद हिंदू तीवरवादत ते शक्तमाकाने सहाय चुल्ळू तुरन राजी तुन्डाय वर्गिय कलाबतिल एधांड रंडायरती अन्यूरोलं पेरान को लेपटताद पूजारी आए लालदास विबादर सलमाय रामजनमभूमी सलत कोड़ नीमी चपिरोही जनान मैं रामजनमभूम का परदान पुजारी हूँ और दत साल से कारजित में हूँ विवस्ता मेरी हाथ में है और अभी तक मैं उस मंदर की विवस्ता देखते चला रहा हूँ तो यह जो विश्व हिंदु परिशद ने मंदर बनाने का कारिया शुरू किया है इसके बारे में क्या सुच्छा यह तो एक राजनीतिक मुद्दा है विश्व हिंदु परिशद ने जो कारिकरम चलाया है मंदिर तो बनाने के लिए कोई रोक नहीं था फिर हमारे हैं ऐसा कोई विधान नहीं है कि हम भगवान को अलग हटागर के किसी जगा रखे जाएं क्योंकि भगवान जहां विराजमान हमारे होते हैं हम उसको मंदरी ही मानते हैं हमारे हिंदू परमपराई है चाहे वो किसी भी मकान में रख दिया जाए तब भी हम उसको मंदरी ही कहते हैं क्योंकि भगवान जहां बिराजमान हो मंदरी ही होता है फिर अलग से मंदरी बनाने का कोई अचित नहीं अगर अलग से भी बनाया जाता तो उस हिमारत में भगवान बिराजमान हैं हम उसको तोड़ना भी नहीं चाहते हैं और जो लोग तोड़ना चाहते हैं वो इस मुद्ध को लेकर तोड़ना चाहते हैं कि पूरे हिंदुस्तान में एक तनाव की इस्तिती पैदा हो और हिंदु मत हमारे प्लक्ष में हों, उनको यह चिंता नहीं है कि कितने वराज जन संगार होगई, कितने लोग मारे जाएंगे, कितने ख़टेंगे, कितनी बरबादियां होंगे या जो मुझलिम बाहुल छेतर में हिंदू रहती हैं उनकी क्या प्रस्तिती होगी हमारे देश के सामने तमाम ऐसी समय से आए हैं कि 1949 से आज तक किसी मुसल्मान ने वहां कोई अवरोध नहीं पैदा किया लेकिन जब इनोंने यह नारा दिया कि बावर के शंतानों से खून का बदला लेना है तब पूरा देश जो है उद्धंगा ग्रस्त हो गया और कम से कम हजारों लोग इसमें मारे गए मौत के घाट उतार दी गए लेकिन तब भी इन लोगों ने जरा से यह महसूस ने किया कि यह तनाव जो देश में फैल रहा है हिंदु मुस्लिम की जो एकता आज हमारे देश में बनी हुई थी तमाम मुस्लिम शाषकों ने मंदरों को जो जागीरें दी आज जानकी घाट में महाफी मनामा मिला हर्मानगणी के बहुत से भाग मुस्लिम नो की बनाई हुए है पाकिरे राम जी का मंदिर मुस्लिम शाषकों द्वारा मंदिरों में दी गई और अमीर अली और वावा राम चरन दास की जो समझेहोते थे उस पर इन लोगोंने पानी फेर दिया आयोध हील अवसान इप्पीकान उद्धेचिच्चु कुण्ड पदिना आयरम किलो मीटर तान्डान उन्ड रेधह यात्रा आयरकनकिन कर्स्टैविकरेईम हिन्दु वालनिर मारेईम कोड़ चेरकान उद्धेचिच्चुल्ड दायरुदू आयोध हील राम चेत्रम पणिया जो सप्न देखते बाबर के अरमान मिटा कर मानेंगे जो खेल रही है आगन में शमेल कुचल कर मानेंगे इस देल कुचल कर मानेंगे हम मंदिर वाही बनाएं जाता कैवल दाकी है काशी मत्रा बाकी है जाता कैवल दाकी है काशी मत्रा बाकी है बच्चा बच्चा राम का नरम भुमी के काम का बच्चा बच्चा राम का नरम भुमी के काम का देखे, वो ये भाशन चल रहा है ना, तो वो ही सुन रहे हम लोग, तो वो ही गरिप के लिए क्या करते हैं ये लोग, अब हम लोग आईसे पुर्पाईरी को रहते हैं, मुश्पार्टे आती तोड़ दालती है, क्या करें के बारिस में बच्चे लोग लेके सोते हैं, ठेशन में जाते हैं, तो भग जाते हैं, भगा देते हैं फो बिस लोग, ये क्या हो रहा है, क्या चल रहा है तो ये भाशन, बाशन कल रहा है ना, जाए के बार है, अब हमको क्या मालूम उतना मालूम रहता तो बता देते हैं, आम पढ़ेले इंसान नहीं है, क्या क्या चल रहा है क्याने आमको मालूम भी मालूम रहता था पड़ेले इंसान हो आज मैं हपीले में चलता हूँ आज को मैं सर्थार को और सम लोगों कोई क्लाएं बढ़ाता हूँ कि अयोग ज्या में जिस स्थान पर भगवान राम का जन्म को आ था वहां पर मंदर के निरमार को कोई शक्ती र और मंदर महीं बढ़ेगा आज बातकान ने यहां पताया तो मैंने एक अख़बार में मोती मोती ख़बर देखी यहां के कुछ वरिष्ट लाजिकों है मेरे नाम एक फुली अपीलती है जिसमें कहा है कि अज़वानी वांड अफ कमीनल गायक्स इस प्रकार की बाते करना के साथ पुजाए धंगे होंगे मैं इसको धुरभा के पूर्ण मांगता हूँ मैं तो जो जहता हूँ, कि यूँ तो शराव करने के लिए ठ्यालों की कर सकते हैं, लेकिन कमसे कम इस यात्रा के कारा किसी भी पजार की ग्रपर भी होगी, यह मुझे विश्वास है, और यह यात्रा रिस्पॉंसिदिलिटी के साथ, उत्तर दाइकों के साथ, लेकिन इस्ट् जिए खिखुबर राद अपोस्पी कार लेग! तैयारी तो देखिए रहे हैं, बहुत धुमदान से हो रही है, उनके स्वागत के लिए हम लोग तैयारी कर रहे हैं, सरकार के कहने से मंदिल और मस्जीद का निर्मान नहीं होता है, यह धरम की बात है और पबली का अपना अटूप विश्वास की बात है, आप कौन से पार किसी पार्टी से जरूर कंसल्ट है, हम ऐसे दिल से कंग्रिस साही को चाते हैं, लेकिन हम धरम के जहां तक बात है, तो हिंदु धरम को तो ही है, देखिए नहीं, देखिए मंदीर मेरा है, जो अजवेद्या में मंदीर है, हिंदु का है, आज से नहीं सधियों पुराना है, उसको मुसल्मान लोग बायद तोड़के बनाया, उसको तो हम माने को तयार नहीं है लोगों का कहना है कि यहाँ पर दंगा फसाद होने के संभाव ना है देखे दंगा फसाद तो हराल में होगा है, हो तो कुछ इसका परवान नहीं है क्योंकि मंदिर मेरा है और मेरा पुर्वज का है अभीकाल से और मंदिर वहां रहे गहीं तंगा फसाद अगर होगा तो हम भी तैयार हैं हम सांती चाहते हैं लेकिन अगर मेरे रास्ते में को रुकाओट आएगा तो उसको छोड़ेंगे भी नहीं जात टेया हम अ जाति आए जात की बाथ यहանिया यहां वहां अपकुन से जातकि हैं घर्गäre आप कौन से जातके हैं हम आते हैं अड़मे बैकवार्ड सबसे पहले तो संग बना है आरेसस उसके बाद विसंदू परसत बना है और बजरंग दल तो विसेज करके राम जन भूमी के मुद्दे पर बनाया गया जैसे यूथ विंग है विसंदू परसत का बजरंग दल भारती यंता पाड़ी विसंदू परसत बजरंग दल पूरा एक संग परिवार है ये बजरंग दल मतलब भी है एक हिंदों का यूबा सक्ति एक साथ एक नाम से संगठित हो जैसे कि राम जी का बानर सेना था साथ एक आप ज्या काम परते हैं अंडिपित कर रहे हैं लोह कर रहें ब्लग कर रहे हैं यह ओक रएँ और लक रहए महीं पॉप आप उनुप लोगों जोभी इस हिंदु परसहत के ओपर गलत नजर देगा उसके लिए हम लोगों उसका कोई भी कुछ भी कर सक्ते हूं श्रूप तो पास्तों लोग निपट लेंगे उसके साथ हमारे हिंदु धरम के विरोधी हो जैसे कुछ मुस्लिम लोग है, कुछ अपने ही हिंदू लोग है, जो कि हम लोगों को बादा पहुचाते हैं, हिंदू धरम के विशे से. राम जी का जन्म कहा हुआ था, इसके बारे में कोई प्रमान है? इसके बारे में प्रमान है, जो रामायन में बहुत सारे बाते हैं, उसको दस्तवेज भी प्रस्तूत किया गया है. तो राम जी का जन्म कौन सी शताब दी में हुआ? ये तो बॉराणिक बाते हैं, इसको बताना तो हमारे लिए जडना सा असंभा होगा. कि आम जी कंजन कहां हुआ ये मालूम है मगर कब हुआ ये नहीं मालूम नहीं तीथी कभी से में कोई जानकारी मुझे देना असंभव लगता है कि अपने अपने आपको पिरो देने वाला ही व्यक्ति उसको उसके बारे में कुछ बता सकता है आपने पढ़ा होगा ना लौम में अभी हमारा हमने अभी उतना कुछ पढ़ा नहीं है और लो में मेरे ख्याल से ऐसा कुछ मिलेगा नहीं अपने जैसे धर्म गुरु अगरा बताते हूं हाँ पताते हैं राम जी के जन्म कितने साल पहले हूँ वुद हजार लाकों को बंच को हजारों को श्रुद हुद कुछ इसका यह इतिहास के पूरेश यह थैसे त्रेट आज़ास है अफ्ञाम। क्या कर रहे हैं हमको दर्शन करना है उसको आर्थी दिखाना है आ रहा है ना उदर से राम जनाम भूमी को आर्थी दिखाना है अच्छा शेवा करना है अच्छा तो जो भी मोटर गाड़ी आती है वहां दर्शन कराते हैं जी नहीं राम जनाम भूमी को हाँ, यह दिख्या आते है, दिगे, मंदिर आएगा उधर से, पूरा मंदिर? हाँ, हाँ, ट्रक से, उधर से ट्रक में मंदिर आ रहा है को? आएगा, आएगा, जो लिखा हुआ है. पुलिस अधिकारियों को अडवानी जी की ओर से खात जन्यवाद, आपने बहुत अच्छी, यह सामने रही गाड़ी रहेगी, सामने गाड़ी में रहेगी, कोई गाड़ी हमने रते हैं, आपने नहीं. थाल्स झाल्स झाली को हासто झाल्स झाल्स आज की तारीक में देख लीजिए जैसे ही हमारी विजे यात्रा बगवान राम जी की रथ यात्रा लाल केशन अड़वानी जी लेके बंबाई पहुंचे वैसे ही जन्ता दल के 68 सदसे उन्हें इस्तिवा देने के लिए उनको अपील कर दिये बीपी सिंग को के वीपी सिंग साब आब बढ़ जाएए और वीपी सिंग साब को देखिए मनल यो लोग की क्या वशकता थी आज की तारीक में आप सबसे सलाम अश्रुआ करते पहले दूसरे मसले हार कर दे लेकिन नहीं उनको अपने कुर्सी बचाने के चकर में मनल अलय योग तो दिया और मुलाहिम सिंग यादों जैसे आदमी कहते हैं हम राश्यात्रा को अंदर नी कुछने देंगे असली यादों नहीं लगता हमें क्योंकि अगर असली यादों होता तो राश्यात्रा का स्वागत करता ये असली यादों नहीं है ये यादों मुझे लगते है कुछ पिछिवी चीयानुळा सर्कारिन निकते सवर्न हिंदू विभागंगल यिदुर्त वरिगी आयरुनू आवरड़ विद्ध्योषम बेचे पिकिम राम चेतरतने मोऴ पिंदुनी आयमारी पच्छे समुहत लित्रनाल अवगणिके पेटिरन वर किडैल उरे पुदिये बोथम मळर्यान तुड़ंगी इरनू मैं गुंती निगरों की रहने वाली हूँ नाम मेरा भवान देवी है सिलाई के काम कपड़ा के दुकान भी हैं दोनों के दुकंदारी में करते हैं वही मजूरी खेतिवारी करते थे और खेतिवारी करते थे उनी के लोगों को जो मंदिरों बैट से हैं पुजारी लोग पूजा करते हैं उन लोगों के हम नोगरी करते थे और काट बीन घर के देते थे तो खाते थे पेड़ भरते थे और जब गल्ला घर में भार ले तो कहें बाहर ही हटो आप छूत हो गल्ला हमारे घर आप आप छूत हो चलो भागो यहां से हमारे घर में कदम नहीं रखना क्योंकि उनके घर में गल्ला आ चुका है और अगर हम उसके बाद में लोटिया चुना चाहे तो हमें लोटिया चुने नहीं देंगे यह इस ती थी अपहले की थी हमारे बुजर्गों यह थी हमें हमारे बुजर्गों की इसी तरह से सताया गया है इन्हीं लोग ने सताया मंदिर के पोजारी लोग ने मगर अब क्या रहें कि अब आसर के हैं अभी वही बात है यहां कास करने वाले 45 साल की मेरी उमर है आज कितने साल हुई जिस बखत अंग्रेज गया है तो अगर तोलना जिसको रहा है तो वही से भटा दिया होता है न जाने कब बना है आज हम 4-6 बार जुद्ध्या जा चुके हैं तो जब नारा बोलते हैं कि हिंदू मुस्लिम भाई-भाई आपस में सब भाई-भाई तो जब भाई-भाई हैं आज 40 साल और पताने के 30 साल पहले बना तो आब उसमें क्यों मंदी तोड़ दिया जाए तो दोनों बने रहें जैसे हम हिंदू भाई एक जिगा बढ़ते हैं तो हम दोनों भाई रहें वो ही देवता हैं वो ही देवता हैं हम दोनों को मानते हैं मुस्लिम भाई उसमें नमाज पढ़े हम उसमें पुझा करें हमारी समझने ये आता है और उसमें ये बिगालने से ये बिगालने से कोई नतिजा हल नहीं हो लग होना है उस स्वाई नु आप कौन की रखते हैं? हम राइदास ने चमार जिसको कहते हैं वही है इड़दो पट्षतिन्दे आघुआनम चेपी कुंड जनेंगल रधियातर के दिरे प्रतिशी दिक्यान बीहार ले पत्ने ही लेके मार्च चेदू 43 साल के आजादी के बाद में भी महंगाई आज आस्मान को चू रही है बेकारी आज करोडो नव युवकों की है भूक मरी और गरीदी आधे से अधिक लोग आज भी उस लक्षमन रेखा के नीचे हैं यहाँ पर मिरक्शर्ता बीमारी चारो तरफ पहली हुई है मगर मालूम होता है पिछले कुछ महीनों से कि मानो इस देश में इन में से एक भी समस्या ऐसी है ही नहीं एक मात्र समस्या अगर कोई है तो वो है मंदिर और मस्जित की बिरतर अगु बीरा के नाम पर एक रत पर चड़कर एक पक्ष के नेता उनका चुनाओ चिन्न कमल को लेते हुए और भारतिय जन्ता पारिटी का थवज लहराते हुए देश बर में रथयातरा कम्त करते हुए गूम रहे हैं तो ये किसलिए गूम रहे हैं बीजेपी के लिए वोट बटोरने के लिए अगला चुनाओ अगर आवे तो 88 का 188 किस तरह किया जाए इस बात पर सोचने के लिए मैं ये कहता हूँ कि उनके सारे ये रंगीन सपना चूर चूर होकर रह जाएंगे क्योंकि इस देश में बहु संख्य हिंदूों ने धर्म निरपेक्षता को अपनाया है अगर आज ये भारत एक धर्म निरपेक्षत देश के रूप में है इसका बहुत बड़ा अश्रे इस देश में बसने वाले 85 प्रतिशत हिंदूों को बेशक जाता है लेकिन ना महात्मा गांदी ना जवाहरलाल नहरू ना फासी के तक पर लटकने वाले हमारे वो सैक्रों तमाम जो शहीद हुए उनमें से एक ने हिंदू राष्ट के लिए अपनी जान नहीं दी इस बात को भड़ाया नहीं जा सकता है मगर ताज्यूप की बात है हट है मंदिर वहीं बनाएंगे वहीं बनाएंगे और मस्जिद तोड़ करके ही बनाएंगे इसमें राम की मर्यादा है आयोध्या राम का जनमस्थल है माना ये बात हिंदूों का एक विश्वास उनके अस्मिता का सवाल है इस बात को मैं मानता हूं पर मैं ये कहता हूं कि मुझे कोई कह दे अड़वानी जी या कोई और कि आयोध्या का वो कौन सा चप्पा जमीन है कि जो राम की याद से पवित्रन नहीं ये मुझे को वो कह दे आयोध्या के कहीं भी जाकर कि आप मंदिर बना लीजिए हम में से हर किसी ने हजार बार इस बात को मंदिर आप बनाएं बेशक आयोध्या में बनाएं बेशक भव्य बनाएं मगर ये हट न करे कि मस्जिद तूटने पर ही वो मंदिर बनेगा ये हट न करे हम में से कोई लाल जंडे मानने वाले हो या कोई और भी हो हम सब धर्मों की श्रद्धा करते हैं एक धर्म की अस्मिता और अंकार के नाम पर दूसरे धर्म की अस्मिता और आस्था आप तोड नहीं सकते इस बात को ध्यान में रखिए दोस्तों हिंदु धर्म में सहिश्नुता है असहिश्नुता भी है मानोता भी है और जातपाद की व्यवस्था भी है और इसलिए वर्षों से संत और मांतों ने अनेक प्रकार के सुधार लाने के प्रहतन किये जातपाद व्यवस्था के खिलाफ उन्होंने अपनी आवाज बुलंद की आज भी वो कायम बढ़ा हुआ है आज एक नया प्रेतन चल रहा है कि इस देश के अंदर में जिनको प्रशासन से दूर रख कर कहा गया कि ये सिर्फ सेवा और चाकरी करने के सिर्फ इसी लायक है और किसी चीज़ के लायक नहीं है आज एक प्रेतन किया जा रहा है कि देश के कारोबार चलाने में उनको भी हाथ बटाने का मौका दिया जाए लेकिन वही ताकतें जो हिंदु धर्म के अंदर कठमुलापन कायम रखना चाहते हैं जंडा लहरा कर मस्जिदें गिराना चाहते हैं वही लोग इस देश के अंदर में वरनाशनम और जातपात के नाम पर भी जो है तो आज कसमे खा रहे हैं और उसके प्रेतन कर रहे हैं इनके चेहरों को देख लो इनको पहचान लो इनके मनोवृत्ति को समझ लो और इसलिए मैं कहूंगा कि यहाँ पर ये सारी लडाईयां एक तरह से जुट गई हैं कि मस्जिद कायम रहेगी मंदिर जरूर बनेगा इतना ही कहते हुए मैं अपनी बात को समाब करता मैं कहूंगा देश द्रोहियो साउधान जाग उटा है राम भगवान आपने कहना है देश द्रोहियो साउधान जाग उठा है राम भगवान मैं कहूंगा ये तो पहले जाकी है आपने कहना है काशी मतुरा बाकी है ये तो पहले जाकी है काशी मतुरा बाकी है ये नोंने तलवार दी थी भाई को आज मैं उनको ये तलवार दे रही हूँ उनके अभे के लिए उनके निर्भाय के लिए एक बहन्य तलवार देना अपने आप में इत्यास बनता है बोलो स्रीलाल कृष्णा अडवानी जी की सोगंद राम की खाते है एलके अडवानी जिन्दाबाद राम भक्त जिन्दाबाद और जोर से बोलिए भगवान शिराम की आप लोग का बहुत बहुत धन्यवाद नमस्कार लोग कहते हैं कि आप अड़ालत का फैसला क्यों नहीं मानते अड़ालत के इस बात का फैसला करेगी कि यहाँ पर राम का जन्म हुआ था के नहीं हुआ था आप से तो इतनी आशा है बीच में मत पड़ो रास्ते में मत आओ क्योंकि यह जो रथ है लोक रथ है जरता का रथ है जो सोमनाच से चला है और जितने मन में संकल पकिया हुआ है कि 30 अक्टोबर को वहाँ पर पहुँच करके कार सेवा करेंगे और मंदिर वहीं बनाएंगे उसको कोन रोकेगा कोन सी सरकार रोकने वाली है बेजेपी नेदाव एलके अद्धुआनीवड अरचिल प्रतिशितिच पार्टी आहुआनम जेएद बेंदिल राजित्तिन्टे विविधा भागिंगलिल अक्रमंगलोंडाई राजसानिल कोल्लाइम कोल्य वेप्पन ताड़यान जेपूर नगरतिल सायन्यम रेंगत तरंगे उरु पोली सुकारे नलकम आँचि पेर कोल्यपट्टु गुजरातिल वीएचपी बीजेपी बेंदिल एट्टुपीर कॉलेपटो राजसानिल जयपूर, जोधपूर, आलवर, नगोर निवडंगल व्याबगमाई अक्रमंगलोंडाई राजसानिल इदोवरे नालपती ओन्पतपर मिर्चिताई वारता एजनसी रिपोर्ट चेहनो वाहलें बर्फॉर्स हमने ने मकान को खली करा देना है आतिे क्रार करेंगे मंतिर जासे है कि मंतर बनेगा विजब राजए संधिया माधा जी माधवरा बाद रासंधिया की माता जी मैरी माता करूँगा आज मैं भारतिया जंता पार्टी में शामिल हो जाएंगा या कांगरसाई में जंता दलाज मैं ने छोड़ दिया मैं विधाएक हूँ मैं में ले हूं हरीना से ताउती भी लाल के हाँ से लेकिन आज मैं घुलाइम सिंग यादब के खिलाफ हूँ घुलाइम सिंग यादब मुझा रैश्ट नहीं कर सकता उसकी पावर नहीं पंडर चन्छी लाल एंपी करनाल से मेरे मामे है सुचमा सवराज को नहीं मानना हमें राम को मानना है जो कितने सालों से हमरे देश के अंदर राम राजी था दर्श्ट के बेटे थे हम राम जनब भूमी को अपना मानता देते हैं तो हम जी बताता है कि सुबह से पी के रखना है नहीं नहीं इनिंगा जय यह फिर्थी में कंदर तो दुई रचाहां वो तो सुमरस है भाई साम बता रहें कि आपने सुबह से शराफ पी रखी है यह सोमरस है, इसका बहान बड़े-बड़े देतानों किया, दर्योदे ने किया, धरद्राष्ट ने किया, शिरिकष ने किया, तो यह तो सोमरस है, इसको पिने के बाद माग बढ़ता है। कि अब तो कहीं पैसला हुए वही ठीक है तो अपना मजदिर बनाओ हम लोग अपना निर बनाए आपने मजदिर बनाए बाइफ नब भाइफ नबाइफ ओब विसेस बात में अब अब एतनी दूनों फरीकें में इतना जुज्य है और इसमें फायरा कुछ नहीं होगा बस नुक्सान के लावा का फायदा है लावा पैसा है अब लगाई हो ठनी तो पैसा लागी इधर ते पैसा इधर उधर नहीं पर हमालोगा गहता है रहें लोग 24 гр Komm गो ले पैसक काम नहीं आ नार रहा है। भस का है, हमानों लोगन का गल्ला बक्खानी शस्ता है, और और कोई जिर सस्ती नहीं है, सब गल्ला हमारा लोगन Linkin शस्ती है, और जत्तीभ है यह इस अब हमारी बार जदाने तो नया mr. लोगन का दो यह सब बाते वेकार के लराइं जग्रा करने वाहे हैं अब बना लेकिन अब उठा वाली मतलब बात हो गई आप हिंदू है कि मसल्मा यहां हम तो हिंदू तब आप सोचते हैं कि यहां मंदिर नहीं तोटनी चे विल्कुल क्यों भाई हमारे मंदिर बना होई कोई तोड़ा लागे तो हम कैसे बात तोड़ जये मंदिर अगर तुमको मसिद बनाना तो अलग बना लिए तूर मजिद न तोड़ा जिसे चीज बनी तो तोड़न नहीं आप लोग कौन से जाते हैं तर्मा लोहार मतला लोहे काम करना तो आप में से कोई बामन राजपुत तो नहीं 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 इसमें ब्रहमार कोई नहीं नहीं ब्रहमार कोई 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 नहीं ब्रहमार आप यहां कितने साल से हैं? कडिब पाइंटिश्य। आप पुजारी हैं यहां इस मन्लेट में क्या नाम है अपका? महत भल अदरश्य। यह गो जीए जो अभी हो रहा है, इसके बारे मारा राट। नेलए साय कम भीनाने से बुरेट मेरेट साट बहुतृ मुध बहुतृ भरपनान फेड़ीज। कोई अजदान उन्ला कोई वृवाल नीटाू और भाकवाल थीजक्ट नीटा। वे लिए भगवार को नगडी सांट सुवाब था आप तो बवाले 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 चलता है यहां पर मंदिर बहुत सारे हैं पुरानी जमाने के पांच हजार मंदिर रहे आप तो घर घर मंदिले हैं घर घर मंदिले हैं जो दुकोंसरी पनाए है यह भगवान को मंदिर बनवा लिए है और मस्जिद भी हैं यहां पुरानी में? मस्जिद भी कककाईगो है जब अंग्रेज की जमाना था तो मुसलमान भी काफिर था कुनों अवाल बवाल नहीं होता था अजुद्धा के जिमिदार रहे मुसलमानों जो अच्छन मिया नाम को था पहले अजुद्धा के जिमिदार था यह अमावा कोठी है यह सम मुसलमानिक था यह सम पुरा महजिदे रहे यह मनी परवत है जो कम से कबरे कबर है वहां करीब कुटवाली के पीछे नवगजी है नवगज के कबर है कुट बवाल ने था पुन्य पढ़ी पंच ने था यह तो के वल वही राम जनम भूम के तब से बवाल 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 शुरूँए बाशो जब नजयर सहाब रहे तब से पहले कहां बवाल रहे बगवान जनम लिया था अभी ने मालूं कि यह घर में लिया कि वहाँ पर लिया कि वहाँ पर लिया मगा भगवान अजुद्धा में जनम лिया अभी कैसे को हो कि हम यही महजिदे में जनम लिया आज तक जो पूरे हिंदुस्तान के अंदर में इस तरह से दंगे फैलाएगे ये मात्री एक संपरदाईता का दंगा खुर्शी और पैसे के लिए फैलाएगे ना कि ये राम जनम भूम के मैं तो ये कहना चाहता हूँ मैं राम जनम भूम मंदर का पुजारी हूँ मैं बिल्कुल सत कहरा हूँ आपसे कि आज तक बिश्य हिंदु परशद के लोगों ने वहां पर एक माला भी नहीं चड़ाया भगवान की पूजा अर्चना तक उन लोगों ने नहीं करवाया वहां पर और कब बल्कि उन्होंने पैसा चाहिए पैसे पर खरीदे गए राम शिलाएं घुमाई गई उसके उन राम शिलाओं को उन्हों लोगों ने अपना कमरा अपना मकान बनाना शुरू किया और काफी जन भावनाओं को उन्होंने दोहन करके और बड़ी-बड़ी विल्डिंगें त्यार कर ली करोड़ और रोपय लोगों ने अगठा किया, लाख विभिन बैंकों में एंदमने डाला, और लाख रुपया अननों रजयकतिकत अपने खाते में इन लोगों ने डाला। तो लोगों की हत्याय हो जाएं, लोग नश्ट हो जाएं, इससे इनको कोई मतलब नहीं, इनको मतलब पैसा मिले, कुर्षी मिले. यहां जो लोग हिंदू राष्ट की बात करते हैं राम के नाम पर तनाव फ़लाते हैं हिंसा करते हैं यह सभी उचिजाद के लोग हैं और इस सब के सब सुवधाब होगी है इनमें त्याग और तपश्या और जर्मानस का हित लेस मात्र में है यह केवल धार्मी घौनों को भार करके और स्वयम को सुक्सुद्धामी वो परणित की हुए है यह जन्हित की बात करी नहीं सकते है लेकिन आज बड़े-बड़े मठ हैं करोणों और अरवों की संपत्ति उसमें है और हम पैदल छोड़ करके एरमेल से चलते हैं फस किलास की टिकेट पर चलते हैं यह कंडिशन के कमरे में रहते हैं तो जहां पर हम एक तरफ भावधिक बादी व्यवस्ता से अलग हो करके त्याग और तप्रश्या और जन्हीत की बात सूचते थे उस जगह हम उसको त्याग करके और हम भावतिक व्यावादी व्यवस्था में प्रूरूप से लिप्त हो चुके हैं तो हम भावतिक वाद की ही बाद सोचेंगे हम उसे परहट नहीं सकते हैं तो यह आज के धर्माचारियों को आप क्या कहेंगे हम तो इनको भौधि-बाजी विवस्था का एक पोशक मानता हूं यह जो पूजी पति कहते हैं कि हिंदु धर्म की रक्षा हिंदु धर्म की रक्षा है मैं कह रहा हूं कि यहीं पर देश के पूजी पतियों जो आज धर्म की आज असोग सिंगल को इस बात की जो कह रहे हैं कि हम बहुत बड़े राम के भक्ते हैं कि अराम का यही आदर्स है कि 90 परसंट लोग भूंखों मरें यह हमारे देश की जो भिखमता है आज यह क्या इन धर्माचारियों की पर नहीं चाहिए अगर आप बड़े पूजी पती हैं आपके पास पैसा है आपके कहने में एक पूजी पती समधाय डेस का है तून पूजी पतियों से पैसा लेकरके उन गरीब मों लगाई यह जैसे मदव टरेशा कर रही है यह और जिन धर्माचारियों ने किया है उनका नोगर न करें आप मैं इंकम टेक्स डेपार्टमेंट में डेप्टी कमिशनर हूं पिछले साल मार्च दो को मैंने विश्व हिंदू परिशद के जो अकाउंट से उनके बारे में जाने के लिए इनको सम्मन्स जारी किये थे अशोक सिंगल समेत जो लोग इनका हिसाब देखते हैं उनके पर दिये गए थे 24 गंटे के अंदर अंदर विश्व हिंदू परिशद का एक बहुत बड़ा डेमोंस्टेशन 28 लोधी एस्टेट पर परधान मंतरी के बाहर हुआ उसे दिन मेरा मदरासता बादला कर दिया गया और तब जो सरकार थी उन्होंने उस पूरी इंक्वाईरी को दबा दिया फिर मुझे एक सस्पेंट कर दिया गया विश्विंदू परिशद के बारे में दो तीन चीजें मुखे मुदे हम मैं देख रहा था एक तो यह कि क्या इनके पास बाहर से पैसा आया है कि नहीं आया है विश्विंदू परिशद ने Reserve Bank of India को अपलाई किया था है कि हमें बहार से पैसा लाने दिया जाए क्योंकि बहार से उनकी बहुत सारी ब्रांचेज उनके मंदिर के लिए पैसा भेजना चाहती है Reserve Bank of India ने इनको ये पर्मिशन नहीं दी क्योंकि ऐसे और्गनाईजेशन जो देश के अंदर या थो थोड़ फोड़ की कारवाई कर रहे हों निया राजड़नीती कारवें में लगे उनको ऐसी पर्मिशन नहीं दी जाती है और विश्विन्दू परशद को ऐसी कोई पर्मिशन नहीं दी गई थी विश्विन्दू परशद अमेरिका नाम की एक संस्था है अमेरिका में जिसके करीब 200 ब्रांचेज हैं सारे अमेरिका में और ऐसी ही ब्रांचिस कैनेडा और इंग्लेंड के इंदर हैं जिन की संख्या करीब एक लाग से उपर सदस्यों की बताई जाती है और इन से पैसा ही कठा किया गया यह हमारी नॉलिज में था ऐसा है कि इंकम टेक्स का रिटर्न किसी ट्रस को फाइल करना होता है तो उसको सारे अकाउंट्स की तफसील देनी होती है यह कानून है 30 अक्तूबर 1980 को अशोक सिंगल ने एक रिटर्न फाइल की जिसके अंदर उन्होंने उसके उपर तो लिख दिया कि हमको इतना पैसा आया और इतना पैसा हमारा गया है और मैं उसके साथ सारी एक एक चीज़ का बयान दे रहा हूं कि कहां से पैसा है कहां से नहीं है वो सारी बयान जो था रिटर्न से गायब था तो हमने ये सबसे पहले था कि उसको हो सकता है कि शायद हम से खोया हो हमारे डिपार्टमेंट से खोया हो और इनके कई ऐसे नेताओं के खिलाफ हमारे पास जो हमारे इंफॉर्मेट से हमारे पास इंफॉर्मेशन ला रहे थे इनका जगड़ा भी हुआ विश्विंदू परिषद की नेताओं का आपस के अंदर की एक करोड सियासाट लाख रुपया जो शेला नियास पे खर्चा हैं ये बाते हैं महाँ पे जगड़ा हुआ फिर नई कमीटी बनी लेकिन उसके बाद फिर एकदम ये पूरा विश्विंदू परिषद ने जब देखा कि ये बिल्कुल इंक्वारी उन लोगों की कन्विक्शन के अंदर निकल सकती है क्योंकि इनके पास ना तो किसी तरह क देखने घर नेता है कि हम कुछ नहीं चुपा रही है जब छुपाने डरहें तो आप कानून के आगी अपने गवाय देने के लिए आप क्यों भाग रहे हैं पिछले 13 मेने से आप छुपतें क्यों फिर रहे हैं। अगर एक कानून इंप्लिमेंट करने वाले आफिसर को अगर आप उसके साथ ऐसा करेंगे तो इस देश में कोई कानून नहीं रहे हैं। अगर मेरे को तो कोई उमीद नहीं है कि ऐसे कुछ इस देश का कोई भाविशन मेरे को तो नहीं रखता है कि अब कुछ भाविशन रखता है इस देश के लिए जब आपने ये सब करवाईयां शुरू की तो इसके बाद किसे ने आपके उपर दबाव डाला या धंकिया वगरा दी हाँ मेरे को दो बार दो लोगों ने धंकियां दी मैं उनके नाम नहीं देना चाहता है दो धंकियां दी है और अगर आगे जबान खूली तो हम आपको आपको जान मार देंगे आपको जान से ये बात मेरी नहीं है ये बहुत सारे जितने भी मेरा यास तक अनुबा हुए कि इस देश में जब भी कोई सिविल सर्वेंट ने ब्रष्टाचार के खिलाब आवाद उठाई है पिछले दस साल में वो उस आदमी ने भुकता है तो इससरे भी बीएश पी का सवाल नहीं है समझता हूं है सब जगा पैसे वाला गरीब को जरी लिए जलालत जो है सब जगा गुजगई है और धरम को उसको नाम देना यह तो बहुत गलत बात धरम तो बिलकुल ही नहीं है कम से कि डायौ पन्व, mere यहाथ करेगा है थी, डायौ शवी नहीं है घा करिए मते है रूस ने तक अलमेड तो धुल के यह कव़ इते है राग्स नहीं है अर्सकॉ लेुचुण 3 विए यह मतल भूखुषकार मिषता हे थी, आक शृर करेगा हा हिरुछ। भोहूहूहूहू यसी लाम, यसी लाम, यसी सी लाम, यसी लाम। तीस अक्तूबर को इंदू पहुंशेगा, सर्जु में एक बुंद जल नहीं रहेगा, वो खून की धारा से नदी बहेगी, और साड़ा अजुद्या रक्त रंजित हो जाएगा, हल्दी गाती अजुद्या बनेगी, ये इंपाल का मैदान अजुद्या बनेगा, जल्येन बात कांड का उदा अंजुद्या परष्टोत होगा, मोलो पुर्टी बीच्पनाति कें मारेंगे मर जायेंगे मन्जेर वही बनाएंगे माडेंगे मरजाएंगे करसेवेकिल्डो दिनम् ओक्टोबर मासं मुप्पदाम दीदिया इदने चीकिम्पोल अन्नु तन्ने नटक्किनेंड परिक्रम यात्रईमाई अधने बोधबुर्बं कूटी कोड़किया इरुनों वी एच्च्पी परिक्रम केतिया साध्रन कारेईम पल्ली पोलिक्यान रंगे तिरिच्या कर्सेविकरेईम तिरिच्या रियना अवात दिनाल तादेश्या भरन गुडम अबडे उरकर्फी परख्या बिचू लिकी ने जयपूर को जला दिया खूंग दिया बरबात कर दिया घबर आता है इसी भाउना खराब कर दीगे इंदोस्तान की भारत वर्ज की इसका जवाबी नहीं मिलता है पर करने तो तमाम मुसलमान जाते थे शोकिया कुछ यारी दोस्ती में भाई से मेरे तालूगा रहा है जो जब दोस्तान की आप उदर खड़ा हो गया ना बहन रही रहा जो हिंदू है उनकी क्या इसे हम लोग और ना उनमें भी खड़े है यहां बराबर बैठे मेरे गाव में हिंदू मुसल्मान की भावना कोई ऐसी नहीं ना हम हम कि मेरे यहां साध्यी विया होता है वह परस्ते है हम ख्याते हैं ऌल यह भावन दुन पार्टियों अगदम भाई बंदि यहां तो हमाइस तो कोई ऐसी बात ही नहीं है तो सपूरदाई का अपको बहुत कम मिलेंगे जब तक यहां बाहर के असामाजिक तत नहीं आएगे तब तक यहां जगडा होने कोई सवाल नहीं ना तर जिस टाइम असामाजिक तत आ जाएंगे युश टाइम तो जगडा होना होना है आम जलता को सुजित किया जाता है कि सहर में कर्फ्यू पूरी तरह से लागू कर दिया गया है कोई भी ब्यक्ति कर्फ्यू का उलंगन करता हुआ पाया गया तो उसके खिलाब सबसे सब कारवाई की जाएगी और बल प्रियोग किया जाएगा कि आम जलता को भुजित गया गाता है जाय में करफिकन को नह्मर परधिया भी आम एकर गृष उईक chilli Rak गला रहा सौंटी और श Our wonderful शोने सराथ जया मैंそうक्ति साम्लिभा ट्र Twelve उक्टॉबर मासं 30 आज़ी अयोध हिले तेवर सरयोपालं कडणन अविटेप्रवेशिक्कि मुनुब अरश्चुचिया पटो हिंदु तुत्तनि वेंडी तंगले तुणक्या नाण कर्सेवेगर पोलीस नोड़ आखु नम जेतताथ है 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 आख भुझ गोलिकाएंगे बंदु मुझ भी बिलाएंगे बंदु भी बिलाएंगे एक चाष्व बासर साथ पहला एक लोटेरे ने आकर अगर हमारे मंदर का ध्ष्त किया है तो जिए हमारे माधिदा क्लंक है, अगर जे बावरी मच्चह रहेगी, तो हिंदुमबर पर जे कलंक हमें अपनी गुलामी याद जिलाता रहेगा, हम इसे को उठा करेंगे, जिए गुलामी का चिन है, यह से हम खतम करेंगे, चाहे खूड से करें चाहे गोलियां से खूड़ा हो अगर वो इसको क्लंक को अपने मासे पर लगा करके रखना चाते हैं योत्रपरदेश की सरकार यह मुल्यम सिंग तो वो बना करके इसको उठा कर पर पर नहीं तरह से हम अपने हाथों मेरे वाल पकड़ेंगे हम कर्मेंट तर्वेंट के अध्या पके लेकर नाफ छोड़ देंगे कलम और पकलेंगे रिमालवार एक गौर कीजे कि महात्मा गांधी को भी गोली इसने चलाई गोडसे ने गोडसे कौन था हिंदू अगर सरकार का यही रवाई आध अराध में गोडसे इए बन जाएगा फिर तो अगर बिलकुल सही किया है उन्होंने बिलकुल सही किया है किया है उसने गोडसे कोई गलत नहीं किया और दिकार है कि जो 70 करोड़ हिंदू को एक तरफ रख करके 10 करोड़ मुसलमानों की इरतलवे चाड़ता फिर रहा है दिकार है ऐसे हिंदू होने पर अच्छा आप कौन से जात के हैं हम हिंदू है खत्री सबसे पहले हिंदू उस पुरा कर लेन दो ही अमारा जगडा इंट्रेवा ने बूरा कर लेन दो है आप कहां से आए डिश्ट के था की अचा हम पर्म आ हैं गंदा जी कि अप ट्रभ इक्रमा देने हैं ने हैं और कार से वा के लिए आए कि ने हुन हैं कि आए से रिक्रमा करते हूं। अप कर्देजीब दूदें दूद quién can कोई लेना देशाइए तक मसली नहीं को आपको नहीं तो प्रक्स नहीं पर हैं? कोई नहीं हम तो जा का मंदर में ठ्खेर एंगकि येक मंदर में हैं। यहन के मंदर है हुआं पढ़िया पती मनटर हैं। आच्छा तो आप यह नहीं कह रहें के मंदिर वहीं बनाएंगे? कौन? हम तो कुछ नहीं कह रहे हैं, हम तो अपने चस्मा को और खुए आज वह दो अंदे और हो गई है हम क्या कहांगे अब? हाँ हाँ, तो चलीए तो चलीए चलाए माददाडी पैचे तो चलीए माददाडी पैचे קून का तो कुन में, तो चलीए मादडी है कि सिर्दू तो चलीए माददाडी का को इए कून करना पीए सोपने कद दो फार सारी मर्सा मुपानदाप अनलि अन्हाँ का का तेना कि पैचे श्रीदू सिर्दू कथ right पत्रकार अमरे वर नायं दो हारस अरे घर 5 जी निकैल गाहा हैंदो दृमांजी dział गरें pada Pege शेढ़ 15 मिल भोड़ें यहां हाचता लाषकिते एलाधिल भाउधा प्रेशा उले इन आॅभइटे पाषब वहे clones लें फैंजी नेगा फ़ीर लाइस्कायोदव भारण यंदरतिले पाला उन्नदरिम् सवर्न हिंदुक्ट आयरुनु। हिंदुत्व वाध तूडुल्ला आपरड अनिभावं रहसिमायरुनिल्ला। विश्यो हिंदु परिष्टिन्डे वाईसप्रस्टेंट से दीचित मुन पोलीस डिरेक्टर जनल्ला आएड़ुन। अधेहं इपोल्ड पोलीस ल मैको ब्योगिच्च करसेवगरे अभिसंपोधन चेयुगे आण। प्रसंगम अवसानी चिन्दमिशंगल कगम अधु पोलीस लिम्म चलेन मोंडाकी। बैरिक्केटुकिल तकरत्तु करसेवगर पल्डी अंगणतेल परिवेचिच्चुु की अवसानी टूँ की च सी हिएक जाद है ड् framework हुआ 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 रहा हुआ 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 झैसे रख जैसे वायो है क्वायो क्वायो कंड आण जाईोर्ब ज collecting और जिए, क्वायो मंदिर को मैंने कबजा किया तोड़ दिया तोड़ करके हैं आम ने चाहा जो कुछ हो जाए लाठी या उट से भी रहे और हम तोड़ते भी रहे और तोड़ते भी रहे आज तो पर मस्ज़ेट पते हैं तो नीचे से गोली मारे पुलिस वार आपकी जानकारी में कितने लोग तो इसके बुरा नहीं लगता है कि आप ने जो कारवाई की है उससे लोग जाने गई अगर आप ये नहीं करते तो वो जिन्दा रहते हैं ना जिसके बढ़ नहीं लगता है बुरा तो लगता है साब लेकिन फिर वी उसके बाद तक्षॉत कहते हैं। तो लोहों के जाने के उसके избालबा हैं। उसके लिए हमको बड़ा दुख है। अजयोओ! ये लगा धूजर न लगे टिनार, एंद जरा वोच आजzkरा, जन न लगे टिनार, किबरा जे टिनार कर दो कर दो जर्ण मानस को इसको अविरुद करना चाहिए कि किसी की धार्मिक भावना पर ठेज नहीं पहुंचाना चाहिए हम किसी के दिल को तोड़े नहीं है हमारा धर्म ये डाउन है करता है इसे इसको कभी अनमती नहीं देता है राम का हमारा ये जो आदर्श है राजिनितिका वो यही है कि जनता सुखी रहे और जी से जबह होग हपूरी तरह से सारे जनता हमारी हे कोई उसमें चोटा बड़ा कोई उसमें एसा नहीं है नेकर उन आदर्शों कि सीथी हत्या की गई मगर आज जो लहर चल रही है हमारे देश में इस लहर में जो लोग ग्रणा की भाषा बोलते हैं उनके पीछे ज्यादा लोग चलते हैं और जो लोग प्यार की भाषा बोलते हैं जैसे आप बोल रहे हैं उनके पीछे कम लोग हैं ऐसा नहीं है ये तो जैसे एक बार आती है भाटे की तरह से जब तूफाना था तो उसे तमाम पेणगेर जाते हैं तमाम मकान ढह जाते हैं सरक्ट्ट हो जाते हैं तमाम परिबहन से भेसेवाय ट्रप हो जाती है एक दोहा लिखा है आरन कानमी कि हरित भूमित्र संकुल समुझ परही नहीं पंथ जी में पाखंड बाद ते लुप्त भई सद ग्रंथ जब घोर बरशात होती है जो तिनी घास उख जाती है जो सही राष्टे उदिखाई नहीं बढ़ते हैं उसी तरह जिस तरह से पाखंडियों की बाद से सही बात जो है छुप जाती है जैसे कोई आदमी खा लिया कोई नसा नसा जब तक उसके सरीर में रहेगा तब तक कोई भी क्रियाव कर सकता है पागल भी हो सकता है अटेक भी कर सकता है स्वयम की आत्महत्या कर सकता है यह से मु तो आज जो कुछ लोगों में इस तरह की बाते हैं ये एक उन्माद है अब जब लोगों को असलियत सामने आ जाएगी जब लोग जान जाएंगे कि हाँ ये बात गलत कही गई हम लोगों को गुम्राह किया गया तो अपने ही लोगों उसका वहस्कार कर देंगे मैं बहुत दुख मैसूश करता हूं तब भी मैं अपने को उतना ही सैयम उतना ही धैर में भापना बना रखा हूं तुफान है लेकिन उस तुफान से हम उसे बिचलित नहीं होना चाहिए ये भाठे की तरह से आया और गया मंदिर के अंदर हमें जाने ही नहीं दिया जाता है तो मंदिर से हमें क्या लाव है मंदिर की मूर्तिया अगर पिस जाएं पिस दी जाएं तो हो तो दुबारा हूं कई परकार के मसाले से बना सकते हैं लेकिन हमारी अगर जनता कड़िया तो हम किसी परकार के मसाला उसमें नहीं लग सकता है और अगर देखिया हमारी इस बस्ती में बहुत से लोगों की जलम भूम हुई है अब ही यहां ही गाहों से करीब परीब डेर से बस्ती है उनको निकाला जा रहा हूं और यह कही क्यों राम है उनकी भूम के लिए लोग कितना परेशान है और संख्या भी उसके पीछे दोड़ रही देखिया मैं क्यों दोड़ूं साधू देखो जग बवराना साच कहो तो मारन धावै जूठे जग पतियाना साधू देखो जग बवराना हिंदु कहत है राम हमारा मुसल्मान रहमाना आपस में दो लड़े मरत है मर्म कोई नहीं जाना माला पहिरे टोपी पहिरे छाप तिलक अनुमाना बहु तक देखे पीर आलिया पढ़े किताब कुराना करे मुरीद कबर बतलावे उनहू खुदान जाना आउनहू खुदान जाना या विधि हसत चलत है हमको आप कहावे स्याना कह कबीरा सुनो भाई साधो इन में कौन दिवाना साधू देखो जग बवराना साधू देखो जग बवराना प्रधान पुजारी उस समय मूर्ती रखने वाले यही आप हैं महांत राम सुभग दाजी सास्त्री जो इस समय अजोध्या के सबसे बयोबरत है आम जनता तो यह नहीं जानती है कि मूर्तिया इन्हों नहीं रखवाई थी नहीं रिकार्ड में है गौवर्मेंट ने आपके नाम से वारंट जारी किया था वो वारंट का नकल मैं इस समय आपको मौजोध में दिखा सकता हूँ आपको तो जेल से कैसे निकला है जेल से कर वो जमानत पर रिहा हुए मुकदमे चले और मुकदमे से आप फिर बड़ी हो गए नईर सहाब ने निरने दिया कि जब तक इस केस का फैसला नहो तब तक इस सब बड़ी कर दिये जाए मेरा जो प्रारम भी काम था थी भगवान राम उसमें अस्थापित हो इस सिध्धान्त लेकर जितना काम करना था मैं किया अभी बोलने पर मुझे गवर्मेट बंद भी कर सकती है इसलिए मैं बोलता हूँ नहीं पड़े पड़ने ले वृधराय इमामं अधिखतने मगनं आसंभवं और कुनो सन्वन्चास की रात में जब मेरे फादर हाजी अब्दुलगफार साहब इशा की नमाज पढ़ने के लिए गई थे तो उस वक्त नमाज पढ़ा के घर जब वापस आए तो सुबा जुमे के दिन फजर की नमाज पढ़ाने इनको जाना था फिर तो उतनी में मौज़न रात में आया जो वहाँ मज़िल में रहता था सफाई करने वाला ज़ाडू जेने वाला उसने बतलाया कि इन्न हिंदू थीवरवादिकल् आविश्य पिड़ून दत कोड़ दिविथी एंदा आयालूं अविड़े पल्लि पुळिच्चु तन्ने रामरिवेंडी ब्रहत्ताय उरुच्छेत्रम् पणिदेय थीरू एन्नाण लोग मेंबाडूं पल्लिक्यकत्त रामिन्डे विप्रमात्मगमाया प्रतिश प्यडलिने पट्टी वीडियो टेपकलूं मट्टूं उभ्योगिच्च आसूत्रतुवूं व्याबगूमाया प्रचारनमदमू कि तेज दिसम्बर की रात मैंने देखा कि बाबरी मस्जित में यकायक चांदी से फुटी और उस तेज रोश्नी में मैंने देखा कि चार-पांस साल का बेहत खूपसरत लड़का खा है जब बेहुशी तूटी तो मैंने देखा कि सदर दर्वाजे का ताला टूट कर जमीन पर पड़ा था सियासन पर बुद रखा हुआ था और लोग आर्थी उतार है 22 दिसंबर उननी सो अनन्चास की रात्री में भगवान श्री राम लला आयोध्या में अपनी जन्म भूमी पर प्रगट हुए भई प्रगट क्रिपाला दीन दयाला कोशल्या हित्त कारी आरो कंड़ा आ विब्रांदिके पलव्याख्यान अंगल मुंडाई आयोध्यल पल्लिक्यकत राम विग्रहंगल कुंड़ु वेच्चपु रोहिदरिल और आल इन्दम जीविचिरिपुंड़ महंत राम सुभग दास्जी महराज सास्त्री अखिल भारतिय रामानन समपरदाय के प्रधान मंत्री ये प्राइवेट महंत भी हैं और उस ट्रस्ट के सरवाधिकारी हैं आपने स्री रामजन भूम के अंदर स्री रामजन जी का प्राकट उस्सव किया था वहां कौन सा डेट है कौन सा तारीक है कौन सा सन है आप बताने का शक्त करें आपने स्री रामजन जी का प्राकट उस्सव किया था और वहां बाबरी मस्जिद ने भगवान का अब्दार हुआ था आपके वारा आपके उपर भी कोई आर्गिनाइजर था उस निखती में परधान नईयर सहाब थे केके नईयर जो यहां के डियम थे के रावके के लियर दियम और उनीस सो उन्चास से लगातार प्रितमा रखी गई है तब से नहीं हटाई गई अभी तक और आखे ने रखी थी महांतराम सवागदास जी सास्त्री जी जो आप सामने में है आप नहीं ही रखी थी आज हमारे योड़ भी सहज हुई थे के बल में नहीं था तो मूर्ति रखने का काम आपको कैसे उसके बारे में आपने कैसे सब्चा तो स्वपने रूप हुआ और स्वपने को साकार किया मूर्ति रखके स्वपने केबल इन ही को नहीं आया अब मिस्टो अज्यारों साल बाद ये आपनी जंता खर्म की ओर करवट बदली है करवट अभी खड़ी हुई नहीं खड़ी तो उसी दिन होगी तीस अबूबर को उस नए दिहाज के निर्मान करने में बंबईते ज्याद से ज्यादा धर्म केमी आए इस नया इपिहां थे मरियाना पुर्षों संथी राम के मंदर का नाओ निर्मान I appeal to you, Ram Jyoti will give you all the inspiration he did for the betterment of the life All what is needed for betterment of life is only Ram If there is no Ram, there is no survival For that purpose, I am Ramajaak Masa ki, Sokandiraam ki kaate hai Sookandiraam ki kaate hai Sookandiraam ki kaate hai Sookandiraam ki kaate hai Asya, basya, basya, Ramka राम जन्मभूमी एक्चिली बिलंग सो हिंदू अब रूप पर रूप करते हैं आपको लगता है कि यह राम जन्मभूमी बने का? डेफिनेटली परसंट आप क्या काम करते हैं? ऑम दोगाinka क्याता है आप जाने ओला हैं आयोदय tuadu? कनी तरहीं होन सहरा हैं? काद भर को मुखाऊः बुकी वह फिर देखातों हम क्याएं कम सहराम नंगंग से今, कैने कि लाग जैंगा कि वन दोग है आयोध्येले बामपरी मस्चित नर्मिचित आयरती अन्योईटी इरिबधी यट्टि लाणा हिंदू राज्य देवमाय रामेन रबधानेंगल जनकीय माख्यी कुणड एदांड 80 वर्षंगल कुछेशं तुलसीदास रामाय नतिन अधहत्तिन व्याख्यानम रजिच्चु तुरंगी 1518 ओडे आयोध्य मुडूवेन रामच्षेत्रंगल कुणड दर्यू इवील पलदुम रामेन जन्मस तलमाणन पलरुम अबगाच चपट्टू ब्रिट्टीश परणवं व्याबग मायदोडे वलरनुवन्न हिंदु मुस्लीम आयकियम् ब्रिट्टीश सामराजीतिंदे निलनलिप्पिन दने भीष्णियाई मुगल परणादिगारियाई बाबर आयोध्येले रामच्षेत्रं पुलिच्चाण राम जन्मसलत्त मुस्लीम पल्ली पणददद एनन अभ्योहम अवर अवध्योकियम् मायतने प्रजरिप्पिक्यांदुलोंगी रामेन जन्मसलमाई करिदुपिटनन ओन्ना अना इद एन्नुम प्रजरिणम नणनु इए थरकं वलर वेगं हिंदुकोल मुस्लीम्गलं तम्मिलोंग उत्तुत्तिरुपिलोड परिहरिच्चु 59-59INIs observing हिंदू दीबर माधिकिल 크게ए पूर पोलीच्चु तुरन अपड़विग्रहंगल σाबिच्चु अन्न जिल्ला मजिस्ट्रेट आयरुना केके नायर विग्रहंगल अबड़ दिन्द मायटान अयनुमधी नल्गी इल्या क्रमसमाधान प्रश्णम् उन्डावमेंन कारणं बरण्याण अयनुमधी निश्यतिचद अधेहं पिन्निड हिंदू देशियता वाध पार्टिया आया जनसंगत्तिल चेरन पार्लमेंट अंगमाई प्रश्णम् कोडधिकल इल्यत्ती हिंदुकल पल्लिक्य प्रतुल्ल उरी विग्रिहत्र मुनिल्ग कोडधि नीमिच्च पुरोहितन देंद्रत्तिल आराधन तुर्णू